दोस्तों EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी उत्तर प्रदेश की काउंसलिंग प्रोसेस के बारे में। आपका रिजल्ट और आपकी ऑफिशियल आंसर की है वो जारी कर दी गई है। तो अगर आप अभी तक आपने अपना रिजल्ट चेक नहीं किया है और आंसर की मैच नहीं किया तो आप अपनी रिजल्ट पे जाके आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं और साथ ही अपनी आंसर की भी मैच कर सकते हैं। इसके लिए मैंने सेपरेट वीडियो आपको ऑलरेडी प्रोवाइड करवा रखा है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे जो आपके काउंसलिंग से रिलेटेड इश्यूज़ है, जैसे कि काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगी, क्या प्रोसीजर रहेगा, तो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को दबाइए, इससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ को नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों ABVMU के द्वारा जो काउंसलिंग की प्रोसेस रहेगी उसमें आपको जो कॉलेज प्रेफरेंस है और कॉलेज लॉक, ये आपको चॉइस दी जाएगी। सबसे पहले आपकी जो कॉलेज लिस्ट है वो निकाली जाएगी। कॉलेज लिस्ट के बाद में आपके लिए नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा कि कौन-कौन से कैंडिडेट हैं जो फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, उनके लिए कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा जाएगा। तो वो कैंडिडेट हैं जो फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में गवर्नमेंट या प्राइवेट कॉलेज दोनों में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो ये है कि ABVMU के द्वारा जो कॉलेज लिस्ट है उसमें कितनी सीट है, उनकी फ़ीस क्या है, वो लिस्ट आपकी जारी की जाएगी और उसी बेसिस पे ही दोस्तों अपना जो कॉलेज प्रेफरेंस है वो फिल कर सकते हैं। क्योंकि अभी तक ये कंफर्म नहीं हो पाया है ABVMU के द्वारा कि कितनी गवर्नमेंट कॉलेज रहेगी और कितनी प्राइवेट कॉलेज रहने वाली है। इनके द्वारा जो प्रोस्पेक्ट जारी किया गया था उस प्रोस्पेक्ट के अकॉर्डिंग आपके जो क्वालिफाइंग स्कोर है वो आपका 50% होना चाहिए एंट्रेंस EXAM में। 50% मीन्स कि अगर आपका 200 का EXAM था, टोटल पेपर था, तो उसमें 100 आपके मार्क्स होने चाहिए। अगर आपके 100 मार्क्स हैं तो आप क्वालिफाइंग हैं, आप एलिजिबल हैं आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट लेने के लिए। और बाकी जो एडमिशन होगा वो आपका मेरिट बेसिस पे होने वाला है। तो इसमें जो आपके काफ़ी सारे डाउट थे कि सर हमारा गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो दोस्तों ये जान लेना सबसे आवश्यक है कि कॉलेज कौन-कौन सी ऐड हो रही है, क्योंकि फर्स्ट टाइम ही है ABVMU के द्वारा एंट्रेंस EXAM कंडक्ट करवाया गया, तो इसमें कितनी गवर्नमेंट कॉलेज आती है, कितनी प्राइवेट कॉलेज आएगी, साथ ही उनमें कितनी सीट है और उनकी फ़ीस क्या रहने वाली है। तो उस बेसिस पे ही दोस्तों कुछ ना कुछ इसका कंक्लूजन निकल पाएगा। अब आपको एडमिशन के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट रहेगी, तो दोस्तों काउंसलिंग में केवल आपको कॉलेज चॉइस फिल करनी है। उसके बाद में आपको कॉलेज अलॉट होगा और अलॉटमेंट के बाद में जब आप कॉलेज में रिपोर्टिंग करवाने जाएंगे उस टाइम पे आपको आपके जो भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है आपके 11th और 12th के, और साथ ही आपकी जो फीस है उसकी आपको ज़रूरत रहेगी, तो वो आप पहले से ही प्रिपेयर करके रखें। जैसे कि आपके डोमिसाइल सर्टिफिकेट हुआ, आपका कैटेगरी सर्टिफिकेट हुआ, 11th और 12th का मार्कशीट या जो डिटेल सर्टिफिकेट है वो हुआ, आपकी फ़ोटोज़ हुई, करेक्टर सर्टिफिकेट और मेडिकल फिटनेस से रिलेटेड अगर कॉलेज डिमांड करता है तो कॉलेज आपको मेडिकल सर्टिफिकेट के लिए भी बोल सकता है, तो वो आपको एडमिशन से पहले आपको मेडिकल सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड करवाना होगा। तो ये कुछ मेन मेन डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको पहले ही तैयार करके रखने हैं। और कोई भी जानकारी आती है कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट रहेगी, वो बाकी आपको जो आपका अलॉटमेंट रेट रहेगा उसमें आपको मेंशन रहेगी कंप्लीट इंस्ट्रक्शन, कितनी फीस आपको सबमिट करवानी है, सारी प्रोसेस उसमें आपको मेंशन मिलेगी। अब काउंसलिंग कैसे स्टार्ट होगी दोस्तों, तो काउंसलिंग के लिए दोस्तों जिस तरीके से आपको रिजल्ट का लिंक दिया गया है इसी तरीके से आपको काउंसलिंग के लिए लिंक दिया जाएगा। लेकिन उससे पहले आपकी कॉलेज की लिस्ट, कितनी सीट है, उनमें कितनी फीस रहेगी, वो आपकी लिस्ट जारी की जाएगी। और उसके बाद में आपको कॉलेज चॉइस फिल करने के लिए लिंक है एक्सटर्नल, वो प्रोवाइड किया जाएगा। उसमें आपका जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, इन्होंने वैसे ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन कर रखा है कि आपका 50% स्कोर होना चाहिए, लेकिन फिर भी अगर ये उससे ज़्यादा मेरिट बेसिस पे भी अगर एडमिशन लेते हैं तो वो ये फिर अलग से नोटिफिकेशन जारी कर देंगे। और इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए काउंसलिंग में आपको पाँच सौ रुपये आपकी फ़ीस जमा होगी काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए। और आपको अगर कॉलेज अलॉट हो जाता है तो उसके लिए आपको पाँच हज़ार रुपये अपनी जो कॉलेज अलॉट हो की है तो उसको कंफर्म करने के लिए आपको फाइव थाउजेंड है वो आपको सबमिट करवाना होगा। और ये फाइव थाउजेंड है ये आपको अपनी सीट कंफर्म करने के लिए, आप जैसे ही आपको सीट कंफर्म हो जाती है फिर आप जिस कॉलेज में जाएंगे वहाँ पे जो आपकी फ़ीस रहेगी उसमें से आपके फाइव थाउजेंड है ये आपके लेस हो जाएंगे और बाकी की जो फीस है वो आपको पे करनी होगी। तो ये फाइव थाउजेंड है केवल कंफर्मेशन के लिए है कि आपको सीट मिल चुकी है। ऐसे काफ़ी सारे स्टूडेंट होते हैं जो कंफर्म कर लेते हैं लेकिन फिर रिपोर्टिंग नहीं करवाते हैं, तो इस वजह से कॉलेज वालों को भी इसमें दिक्कत होती है। अब बात करते हैं दोस्तों कि आपकी काउंसलिंग प्रोसेस है वो कब से स्टार्ट हो सकती है। तो दोस्तों जिस तरीके से ABVMU अपना काम कर रहा है तो उस बेसिस पे आप यही गेस कर सकते हैं कि आपकी जो काउंसलिंग प्रोसेस है वो नेक्स्ट वीक में हंड्रेड परसेंट स्टार्ट कर दी जाएगी। जैसा कि आपका जो रिजल्ट का टाइमिंग दिया गया था यहाँ पे सात से दस दिन का, तो इन्होंने सात दिन से पहले ही आपका जो छः दिन में ही अपना आपका रिजल्ट है वो डिक्लेयर कर दिया। तो इस बेसिस पे आप एक गेस कर सकते हैं कि ABVMU है वो जल्द से जल्द ही आपकी काउंसलिंग प्रोसेस कंप्लीट करवाएंगे। तो जो अभी ये वीक आ रहा है इस वीक में आपका हंड्रेड परसेंट आपकी जो काउंसलिंग प्रोसेस है वो स्टार्ट कर दी जाएगी। लेकिन उससे पहले आपकी कॉलेज लिस्ट जारी की जाएगी, सेकंड आपकी कॉलेज की फ़ीस कितनी रहेगी और कॉलेज में सीट्स कितनी हैं, ये सारी डिटेल्स आपको बताई जाएगी और उस बेसिस पे ही आपको अपना कॉलेज चॉइस है वो फिल करना होगा। तो काउंसलिंग में किस तरीके से पार्टिसिपेट करना, क्या प्रोसीजर रहेगा, आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, सारी जानकारी दोस्तों जैसे ही नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा आपको हमारे चैनल पे वीडियो के माध्यम से जानकारी प्रोवाइड करवा दी जाएगी। और दोस्तों जिन स्टूडेंट्स के जो आंसर की जारी की गई है उसमें और आपकी जो कॉपी है उसमें अगर कोई भी मैच नहीं हो रहा तो आप ABVMU को यहाँ पे आप मेल देख सकते हैं, इनकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी है, तो इन पे आप मेल कर सकते हैं या इनके जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स दिए गए हैं इन पे आप कॉन्टैक्ट करके जो भी आपको इश्यू आ रहा है उनसे आप सोल्व करवा सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट न्यू वीडियो में नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ में। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।